दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा Oppo A3s Android phone या Oppo A5s Android phone में किसी का भी Call Aane Par या किसी के पास भी कॉल करने पर ऑटोमेटिक से नेट कट जाता है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पे देखने को मिल रहा है dual SIM and cellular network, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे मैं आपको एक सिंपल सा सोल्यूशन बता दूँ, अगर आप दो सिम कार्ड चला रहे हो और जिस सिम से आप नेट चलाते हो उसी सिम में अगर आपका एंड्रॉइड फ़ोन में कॉल आते हैं तो आपका एंड्रॉइड फ़ोन का इंटरनेट बिल्कुल भी काटने वाला नहीं है। अगर आप जिस सिम से आप नेट नहीं चला रहे हो उस सिम में अगर कॉल आते हैं तो आपका एंड्रॉइड फ़ोन का इंटरनेट कनेक्शन बिल्कुल कट जाएंगे, क्योंकि Oppo A3s या Oppo A5s Android phone में डुअल फोर जी सपोर्टेड नहीं है या पुराने कोई सा भी फ़ोन में डुअल फोर जी सपोर्टेड नहीं रहता है, सिर्फ एक ही फोर जी सपोर्टेड रहता है। इसीलिए आपका एंड्रॉइड फ़ोन का इंटरनेट कनेक्शन कट जाता है किसी के पास भी कॉल करने पर या किसी का भी Call Aane Par. तो आप समझ गए होंगे अपने एंड्रॉइड फ़ोन में ये प्रॉब्लम किस वजह से हो रहा है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आप एक सिम कार्ड ही चलाओगे तो आपके लिए बेहतर होने वाले हैं, क्योंकि आप कॉल करोगे फिर भी आपका नेट नहीं कटने वाला है और आपका एंड्रॉइड फ़ोन में किसी का भी कॉल आएगा फिर भी आपका एंड्रॉइड फ़ोन का इंटरनेट कनेक्शन नहीं कटने वाला है। तो आज का वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ एक घंटी का बटन है उस नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे हर अपडेट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले। तो चले तो मिलता है अगले वीडियो में एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।